Hello students, this is Rupali and this is your part 11 of chapter 1 solution of 12th class chemistry. Alright, हमने आपके लास्ट वीडियो में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज स्टडी की थी। First two colligative properties that is relative lowering in vapour pressure and elevation in boiling point. ठीक है, आज के वीडियो में हम आगे वाली प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करेंगे। ठीक है, थर्ड प्रॉपर्टी आप आपकी क्या थी? डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। इसको और क्या बोलते हैं हम? क्रायोस्कोपी। अब सी, जो आपका एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट था वो बेसिकली बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर बेस्ड था। अब आपको पता है, अब आपको पता है तीन स्टेट्स होती हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। जब आपके लिक्विड के वेपर्स और गैस के वेपर्स इक्वल हो जाएंगे उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं? आपका बॉइलिंग पॉइंट। सिमिलरली जब आपका लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा या इन दोनों के वेपर्स इक्वल हो जाएंगे, इन दोनों का वेपर प्रेशर इक्वल हो जाएगा, हो जाएगा, तो इसको क्या बोलेंगे हम? फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है, इसको क्या बोलेंगे हम? अपना फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है जी, तो अब देखते हैं कि फ्रीजिंग पॉइंट के ऊपर क्या इफेक्ट होगा जब आप अपना नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट इसमें ऐड करोगे। सबसे पहले फ्रीजिंग पॉइंट क्लियर हो गया, वो, वो, वो टेम्परेचर है जिसके ऊपर आपका सॉलिड और लिक्विड स्टेट का वेपर प्रेशर इक्वल हो जाएगा। ठीक है, जब आपने अपना नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट ऐड किया किसी सॉल्वेंट में, ठीक है, तो आपकी सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो गया? कम हो गया। ठीक है, पहले जितना था उससे कम हो गया, तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो गया? बेसिकली डिप्रेस हो गया। ठीक है, यहाँ पर ठीक कर लेना, यहाँ पर फ्रीजिंग आएगा। ठीक है, और आपके सॉल्यूशन और आपके सॉल्वेंट के फ्रीजिंग पॉइंट के डिफरेंस को हमने क्या बोला? डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है, इसको ग्राफिकली स्टडी करेंगे। देखो ये आपका ग्राफ है, आपके वाई एक्सिस के ऊपर वेपर प्रेशर है, एक्स एक्सिस के ऊपर क्या है? टेम्परेचर है। ये आपके सॉल्वेंट की कर्व है। ठीक है, ये आपके सॉलिड की कर्व है। बेसिकली सॉल्वेंट मतलब लिक्विड, ठीक है, और सॉलिड मतलब मैंने एस बोल दिया इसको। इन दोनों का जब वेपर प्रेशर इक्वल हो जाएगा इस पॉइंट के ऊपर, ठीक है, इस पॉइंट के ऊपर इन दोनों का वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा। तो इस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे? आपका फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है, तो लॉजिकली यहाँ पर आपका फ्रीजिंग पॉइंट आना चाहिए था, लेकिन जब आपने इसमें अपना नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया, ठीक है, सॉल्यूशन बन गया। फ्रीजिंग पॉइंट आपका आना कहाँ पर चाहिए था? यहाँ पर, लेकिन कहाँ पर अचीव हुआ? यहाँ पर अचीव हुआ। अगर मैं बोलूँ कि ये आपका, अ, टी नॉट एफ आना चाहिए था और ये आपका टी एफ आया है, ये आपका टी एफ यहाँ पर आया है, तो इन दोनों के डिफरेंस को हम क्या बोलेंगे? डेल्टा टी एफ। ठीक है, प्योर का ज़्यादा है ना आपका, देखो, और आपके सॉल्यूशन का कम है, इसलिए हम बोल रहे हैं कि आपका फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, बेसिकली कम हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, ऑरेंज कर्व क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, vapour pressure of pure solvent, और ब्लू कर्व क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन। और इन दोनों के डिफरेंस को हमने क्या बोल दिया, डेल्टा टी एफ। और यहाँ पर T naught F T F से बड़ा होगा। क्लियर है जी। वैसे भी अगर आपको ये समझ में नहीं आता कि कौन किससे बड़ा होगा, तो आपको ये याद रखना चाहिए कि यहाँ पर चेंज है और चेंज हमेशा पॉजिटिव आएगा, तो बड़े वाले को छोटे वाले में से माइनस करना है। ठीक है, क्लियर है। बिल्कुल सेम है जैसा एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट वाला किया था, ऑलमोस्ट <clears throat> सेम है। ठीक है, दोनों को रिलेट करके पढ़ो, इजी लगेगा पढ़ने में आपको। एक्सप्रेशन इसका बिल्कुल सेम है वैसा ही कि डेल्टा टी एफ आपकी मोलल कंसंट्रेशन के इक्वल है, तो प्रोपोर्शनल लिख लिया, उसको हटाकर हमने क्या लगा दिया, के एफ लगा दिया। एम आपकी मोलालिटी है और के क्या है आपका molar freezing point depression constant, और इसको मोलर क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट भी बोलते हैं। ठीक है, और जब आपकी मोलालिटी वन होगी तो दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाएँगे, और वहाँ पर आपने मोलर फ्रीजिंग डिप्रेशन कांस्टेंट को डिफाइन कर दिया। क्या है, it is, it is defined as depression in freezing point for one molal solution. <clears throat> One molal solution का मतलब क्या है, it containing one mole of solute in thousand gram of solvent और वन के जी ऑफ सॉल्वेंट। ठीक है, यहाँ पर आपकी कर्व आ गई, ये आपका डिप्रेशन का एक्सप्रेशन आ गया। अब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी आप इसको बता ही सकते हो कैसे है, <clears throat> डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मोलल कंसंट्रेशन के आपका डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। ठीक है, मतलब नेचर पर तो डिपेंड ही नहीं कर रहा, सिर्फ किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, कंसंट्रेशन के ऊपर, तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है ये भी। ठीक है, मोलर मास भी आप निकाल सकते हो ना, बिल्कुल वैसे ही, बस क्या करना है, मोलालिटी को खोलकर लिख लिया मैंने। ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स को क्या लिख लिया, W B upon M B यहाँ पर। ठीक है, weight of solvent W A, ठीक है, इंटू थाउजेंड, और बस इसको रीअरेंज कर दिया तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, एम बी आ जाएगा। M B is equals to thousand W B into K F upon W A into delta T F. ठीक है, न्यूमेरिकल ट्राई करके देखते हैं हम इसका। देखो क्या दिया हुआ है, one gram of non non electrolyte solute dissolve in fifty gram of benzene. ठीक है, फ्रीजिंग पॉइंट आपका कम हो गया by zero point four kelvin. Depression constant दिया हुआ है आपको five point one two kelvin kilogram per mole. ठीक है, मोलर मास निकालना है आपको, सिंपल, बिल्कुल सिंपल है ये तो। ठीक है, weight of solute one gram, weight of solvent fifty gram. ठीक है, और क्या दिया हुआ है, डेल्टा टी एफ दिया हुआ है और के एफ दिया हुआ है आपको। ठीक है, बस ये वाली इक्वेशन में सब कुछ पुट करना है और आपका क्या आ जाएगा, एम बी आ जाएगा यहाँ पर।
क्लियर है? इजी है ना? बिल्कुल बिल्कुल वैसा है जैसा एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का था। ठीक है जी, इजी है ये वाला टॉपिक तो बिल्कुल ही। अब आपका नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम, ऑस्मोसिस। ठीक है, ऑस्मोसिस को समझने के लिए आपको थोड़ा सा डिफ्यूजन के बारे में भी पता होना चाहिए, क्योंकि डिफ्यूजन जो टर्म है वो हम नॉर्मली यूज़ करते हैं और वो आपको ईजी लगेगा उसके साथ रिलेट करके पढ़ने में। सबसे पहले डिफ्यूजन आपका बेसिकली क्या होता है, मैंने क्या किया, एक वाटर, मतलब मैंने एक बीकर में वाटर ले लिया, सॉल्वेंट ले लिया, उसमें मैंने क्या कर दिया, सोल्यूट मॉलिक्यूल्स डाल दिए। आप ऐसा मान के चलो एक बीकर में मैंने पानी लिया, उसमें मैंने शुगर डाल दी। ठीक है, जब आप उसको स्टर करोगे अच्छे से, हिलाओगे जब आप उस सोल्यूशन को अच्छे से, तो क्या होगा, पहले तो आपके सोल्यूट मॉलिक्यूल्स एक जगह पर जाकर बैठ जाएँगे ना, लेकिन उसके बाद वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव करेंगे बेसिकली। ठीक है, <clears throat> मतलब अच्छे से मिक्स हो जाएँगे वो आपके। तो बेसिकली आपका डिफ्यूजन क्या होता है, जब आपका सोल्यूट और सॉल्वेंट एक दूसरे में अच्छे से मिक्स होकर एक होमोजीनियस मिक्सचर बना ले, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपका सॉल्वेंट वैसे ही पड़ा है, आपके सोल्यूट पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं और इक्विलिब्रियम बना रहे हैं हमारे पास। ठीक है, ये समझ में आया ना कि हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन कैसे जा रहे हैं। यहाँ पर हाई कंसंट्रेशन है ना, ठीक है, फिर जब वो स्कैटर हो गए तो बेसिकली लो कंसंट्रेशन की तरफ चले गए ना, वो दूर दूर चले गए। ठीक है, <clears throat> अब है आपका ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस बेसिकली क्या होता है, पहली बात तो <clears throat> इसमें एक मेम्ब्रेन यूज़ करते हैं जिसको बोलते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। जैसे फिल्टर पेपर होता है ना, बिल्कुल वैसी होती है ये मेम्ब्रेन। ठीक है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। <clears throat> ये बेसिकली, अ, एक जैसे आपने फिल्टर पेपर लिया ना, उसको आप एक सोल्यूशन में डिप कर लेते हो। जैसे यहाँ पर कौन सा सोल्यूशन लिया है, क्यूप्रिक फेरोसाइनाइड, क्यूप्रिक फेरोसाइनाइड। ठीक है, जब आपने उस फिल्टर पेपर को उस सोल्यूशन में डिप कर लिया तो आपके जो होल्स थे ना वो छोटे-छोटे हो जाएँगे, सब माइक्रोस्कोपिक होल्स बन जाएँगे वो। ठीक है, और उसमें से आपके सिर्फ सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स पास कर सकेंगे, आपके सोल्यूट मॉलिक्यूल्स पास नहीं कर सकेंगे। तो semi permeable membrane that is S P M, उसमें से सिर्फ क्या पास कर सकता है, आपका सॉल्वेंट पास कर सकता है। तो ऑस्मोसिस में आपका क्या, क्या मूव करेगा, सॉल्वेंट मूव करेगा। ठीक है, अब देखो सॉल्वेंट मूव कैसे करेगा। ये मेरा फर्स्ट बीकर है, इसमें आपके लेफ्ट हैंड साइड पर लो सॉल्यूट कंसंट्रेशन है और राइट हैंड साइड पर हाई सॉल्यूट कंसंट्रेशन है, ठीक है। अब आपका सॉल्वेंट जो है, आपका जो सॉल्वेंट है वो किस साइड ज़्यादा है? इस साइड ज़्यादा है ना आपका सॉल्वेंट, ठीक है। तो वो बेसिकली किधर मूव करने की कोशिश करेगा? इस साइड मूव करने की कोशिश करेगा ना, ठीक है। अगर मैं आपको एक रूम में, एक रूम में मैं आपको, अ, मतलब, अ, दो सेम, अ, उसके रूम है, एरिया के रूम है, एक रूम में मैंने 20 जनों को, ठीक है, फिट कर दिया। लेकिन अगर आपके पास ऑप्शन है कि साथ वाला रूम भी खुला है और, और आप वहाँ पर भी जा सकते हो, तो आप ट्राई करोगे ना उधर मूव करने की, सो that suffocation कम हो, ठीक है। तो बेसिकली सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स भी वैसा ही बिहेव करते हैं, वो low concentration to high concentration move करते हैं सॉल्यूट की, ठीक है। अगर आप उस वैसे अगर आप उस वे में समझोगे ना तो आपको इतना अच्छे से समझ में नहीं आएगा कि यहाँ पर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन कम है, यहाँ पर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है और आपका जो सॉल्वेंट है वो इधर से इधर मूव कर रहा है, ठीक है। आपको ऐसे नहीं समझ में आएगा, आप ऐसे समझो कि यहाँ पर आपका सॉल्वेंट ज़्यादा था, ठीक है, इस साइड आपका सॉल्वेंट कम है सॉल्यूट के विद रिस्पेक्ट टू, इसीलिए आपका सॉल्वेंट इधर मूव कर गया, इधर उसको स्पेस ज़्यादा लगी तो वो यहाँ मूव कर गया, in order to maintain equilibrium. जितना यहाँ पर सॉल्यूट के साथ सॉल्वेंट है उतना ही यहाँ पर भी सॉल्यूट के साथ सॉल्वेंट हो जाए तो हमने आपके सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को इधर मूव करवा दिया, ठीक है। उसको हमने क्या बोला? ऑस्मोसिस। डिफ्यूजन में आपका सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों मूव करेगा, ऑस्मोसिस में सिर्फ आपका सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स या आपके सॉल्वेंट ही मूव करेंगे, और किसके थ्रू मूव करते हैं? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू, ठीक है। ध्यान से समझने की कोशिश करो, ये थोड़ा सा टफ लगता है देखने में, लेकिन अगर आप एक बार समझ लोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि बेसिकली हर, हर स्पीशी क्या चाहती है, इक्विलिब्रियम चाहती है। यहाँ पर आपका सॉल्यूट ज़्यादा है, यहाँ पर आपका सॉल्यूट कम है, तो वाटर क्या करेगा, यहाँ से यहाँ मूव करेगा, सो that दोनों साइड सॉल्यूट सॉल्वेंट की रेशो क्या हो जाए, इक्वल हो जाए, ठीक है। यहाँ पर भी सॉल्यूट सॉल्वेंट की रेशो इक्वल होगी, देखो यहाँ पर भी, क्लियर है ना। <clears throat> तो बेसिकली ऑस्मोसिस क्या है, it is a phenomena of flow of solvent through a semi permeable membrane from pure solvent to solution, ठीक है। या low concentration to high concentration भी लिख सकते हो, या अगर इस साइड सिर्फ आपका सोल्यू-, सॉल-, अ, आपका सॉल्वेंट होता, इस साइड सिर्फ आपका सॉल्वेंट होता तब भी वो इस साइड मूव करता, मतलब pure solvent to solution move करता, ठीक है।
देखो आप इसको वैसे भी समझ सकते हो कि अगर मेरे पास एक बीकर है, सपोज मैं बोलूँ आपको, मेरे पास एक, हाँ, यहाँ पर मैं आपको समझा सकती हूँ, जैसे मेरे पास एक बीकर है, ठीक है, मैंने दो पोर्शन कर दिए, यहाँ पर क्या है आपका सॉल्यूशन है, ठीक है, और यहाँ पर आपका क्या है, सिर्फ सॉल्वेंट है। तो बेसिकली यहाँ पर आपने क्या किया, यहाँ पर सॉल्वेंट में क्या डाला है, नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट डाला है, ठीक है। तो ऑस्मोसिस में बेसिकली क्या हो रहा है, आपके जो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स हैं ना, यहाँ से यहाँ मूव करेंगे, ठीक है, प्योर सॉल्वेंट से सोल्यूशन वाली साइड मूव करेंगे in order to attain equilibrium, ठीक है। उसी प्रोसेस को हमने क्या बोला, ऑस्मोसिस। क्लियर है अब? क्लियर है अब? ऑस्मोसिस बेसिकली इक्विलिब्रियम अटेन करना चाहता है, इसीलिए अपने सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को वो लो सॉल्यूट कंसंट्रेशन से हाई सॉल्यूट कंसंट्रेशन की तरफ मूव करवाता है, ठीक है। अब इन दोनों में डिफरेंस देखो कहाँ कहाँ पर है। ऑस्मोसिस के लिए आपको एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन चाहिए, डिफ्यूजन के लिए बिल्कुल भी नहीं चाहिए। ऑस्मोसिस में सिर्फ आपके सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स मूव करेंगे, डिफ्यूजन में दोनों मूव करेंगे। ऑस्मोसिस में आपके जो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स हैं वो बेसिकली लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ मूव कर रहे हैं ना आपके सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स, लेकिन डिफ्यूजन में ऑपोजिट है, वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ मूव करेंगे। जैसे आप स्प्रे करते हो, ठीक है, मतलब परफ्यूम स्प्रे करते हो ना, तो क्या होता है, छोटी सी बॉटल में जब आप एक स्प्रे करते हो तो वो पूरे रूम में क्या कर जाता है, क्या हो जाता है, पूरे रूम में स्प्रेड हो जाता है। उस, उसको बोलते हैं डिफ्यूजन, कि वो हाई कंसंट्रेशन से, आपकी बॉटल में हाई कंसंट्रेशन थी ना, वहाँ से कहाँ मूव कर रहा है, लो कंसंट्रेशन में, रूम में मूव कर गया वो, ठीक है। आपका जो ऑस्मोसिस है वो सिर्फ सॉल्यूशंस में ही पॉसिबल है, लेकिन जो डिफ्यूजन है वो गैसेस में भी हो सकता है और लिक्विड में भी हो सकता है। जो मैंने अभी आपको परफ्यूम वाली एग्जांपल दी वो गैसेस की है, ठीक है। ऑस्मोसिस को आप स्टॉप भी कर सकते हो और रिवर्स भी कर सकते हो, मतलब अगर वो लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन मूव कर रहा है तो वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन भी जा, जा सकता है, लेकिन डिफ्यूजन को आप कभी भी स्टॉप या रिवर्स नहीं कर सकते। जिस डायरेक्शन में वो चल चला गया उसी डायरेक्शन में वो जाएगा, ठीक है। क्लियर है?
इसमें कंफ्यूज नहीं होना कंफ्यूज नहीं होना कि लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन का क्या मतलब है, ठीक है। इसको थोड़ा सा ध्यान से समझो। डिफ्यूजन में बेसिकली क्या हो रहा है, आपके सोल्यूट और सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स दोनों ही हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। दूर दूर होना चाह रहे हैं डिफ्यूजन में बेसिकली। दूर दूर तभी होंगे जब उनकी कंसंट्रेशन कम होगी। ऑस्मोसिस में क्या हो रहा है, सॉल्वेंट से आपका सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स सॉल्यूशन की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। सॉल्यूशन में हाई कंसंट्रेशन है ना, सॉल्यूट के विद रिस्पेक्ट टू बोल रहे हैं, ठीक है। सॉल्यूशन में हाई कंसंट्रेशन है ना, इसलिए बोला लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट आपका टॉपिक है एक्स एक्सो ऑस्मोसिस और एंडो ऑस्मोसिस, ठीक है। बहुत सिंपल है, इसको ध्यान से समझो, ठीक है। देखो कहते हैं जब आपकी एक मेम्ब्रेन, जब आपकी एक मेम्ब्रेन सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को बाहर निकाल दे आपके सॉल्यूशन में से, उसको बोलते हैं एक्सो ऑस्मोसिस। एक्सो मतलब बाहर, एग्जिट, ठीक है। एंडो ऑस्मोसिस मतलब अंदर, ठीक है, अंदर की तरफ। जब आपका मेम्ब्रेन अलाउ करे सॉलिड सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को अंदर आने के लिए, उसको बोलते हैं एंडो ऑस्मोसिस। ध्यान से देखो, अब देखो जो आपका फर्स्ट सॉल्यूशन है वो क्या है, आपका शुगर और सॉल्ट सॉल्यूशन है, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, आपके एग में से, आपका एग की जो बाहर की लेयर है ना, उसको ये मेम्ब्रेन बोल रहे हैं, ठीक है। वो क्या अलाउ करती है, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को बाहर जाना अलाउ करती है, मतलब उसमें जो लिक्विड है आपके एग में वो बाहर चला गया, ठीक है। तो आपका एग क्या कर जाएगा, श्रिंक कर जाएगा यहाँ पर, ठीक है। लेकिन एंडोऑस्मोसिस में क्या होगा, यहाँ पर एग्जांपल है, देखो जब आपने डिस्टिल्ड वाटर, बिल्कुल क्लीन वाटर में आपने अपना एग रखा, तो वहाँ पर क्या होगा, वाटर एग के अंदर चला जाएगा और एग क्या कर जाएगा, स्वेल, बड़ा हो जाएगा वहाँ पर, ठीक है। क्लियर है? ये दोनों इन सिंपल सी हैं बिल्कुल। एक्सो मतलब बाहर जाना, एंडो मतलब अंदर आना, ठीक है। किस चीज़ का, सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स का। ऑस्मोसिस की बात है तो मूवमेंट किसकी देखेंगे हम, सिर्फ सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स की, ठीक है। एक होता है आपका ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है। क्या होता है ऑस्मोटिक प्रेशर, देखो डायग्राम से समझने की कोशिश करो। सबसे पहले आपके पास एक सो आपके पास मैंने एक क्यू ट्यूब ली है, इस साइड आपका क्या है, प्योर सॉल्वेंट है, इस साइड क्या है, सॉल्यूशन, और बीच में मैंने क्या लगा दी है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। कुछ टाइम के बाद क्या होगा, आपका जब सॉल्वेंट सॉल्यूशन वाली साइड मूव करेगा तो सॉल्यूशन बढ़ जाएगा ना। देखो इसमें और इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है, यहाँ पर आपका सॉल्यूशन बढ़ गया है ना, और सॉल्यूट, सॉल, आपका सॉल्वेंट क्या हो गया, कम हो गया यहाँ पर, ठीक है, यही हुआ है ना। इस, इसमें और इसमें ये डिफरेंस है, आपका प्योर सॉल्वेंट सॉल्यूशन वाली साइड मूव कर गया, ठीक है। <clears throat> तो बेसिकली ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर हम सॉल्यूशन वाली साइड लगाते हैं, ठीक है, हम ऑस्मोटिक प्रेशर सॉल्यूशन वाली साइड लगाते हैं in order to prevent the passage of pure solvent, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर वो प्रेशर है, सिंपल कंडीशन है, उसके बाद कुछ टाइम के बाद क्या होगा, आपका सोल्यूशन बढ़ जाएगा और सॉल्वेंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर बेसिकली कौन सा प्रेशर होता है, ठीक है, <clears throat> वो प्रेशर आपका सोल्यूशन वाली साइड लगता है सो that आपके सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स अब सोल्यूशन में एंटर ना हो, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर बेसिकली ऑस्मोसिस को रोकता है, नेचुरल ऑस्मोसिस को रोकता है। It is a excess pressure that must be applied to a solution to prevent the passage of solvent through a semi permeable membrane, ठीक है। उस मेम्ब्रेन के थ्रू अब आपका सॉल्वेंट पास ना करे, आपके सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स पास ना करे, that is your osmotic pressure, ठीक है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कैसे है देखते हैं अब हम, ठीक है। वॉन्ट हॉफ फैक्टर ने ऑब्जर्व किया कि ऑस्मोटिक प्रेशर को हम क्या लिख सकते हैं, pi is equals to C R T. C R T basically यहाँ पर आपकी कंसंट्रेशन है, उसको हम क्या लिख सकते हैं, एन अपॉन वी, ठीक है। तो ये आपकी इक्वेशन है किसकी, ऑस्मोटिक प्रेशर की। अब आप देखो सी आपकी मोलर कंसंट्रेशन है, टी आपका टेम्परेचर है और आर आपका क्या है, गैस कांस्टेंट है, ठीक है। और इस इक्वेशन को हम बोलते हैं basically van't Hoff equation for dilute solutions, क्योंकि वॉन्ट हॉफ ने दी थी आपको। अब फॉर अ सॉल्यूशन, ठीक है, at a given temperature R और टी आपका क्या है, कांस्टेंट है ना, तो पाई आपका, पाई बेसिकली ऑस्मोटिक प्रेशर को पाई से डिनोट करते हैं, वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, कंसंट्रेशन के, ठीक है। सिर्फ कंसंट्रेशन के ऊपर डिपेंड कर रहा है, नेचर के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा, therefore it is a colligative property, simple, ठीक है। अब देखो वॉन्ट हॉफ ने एक और बात आपको बताई कि जो आपके नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स हैं या आपका ऑस्मोसिस है जैसा, ठीक है, ऑस्मोटिक प्रेशर है, वो बिल्कुल गैस के प्रेशर जैसा है। क्यों? क्योंकि ऑस्मोटिक प्रेशर भी बेसिकली क्या है, it is, ये क्यों बनता है, due to bombardment of solute molecules on S P M. Solute molecules basically membrane के ऊपर प्रेशर लगाते हैं कि और सॉल्वेंट यहाँ और सॉल्वेंट इधर मूव ना करे, ठीक है। और आपकी गैसेस का प्रेशर क्या होता है, वो वॉल्स के साथ क्या लगाते हैं, प्रेशर लगाते हैं, ठीक है। और दोनों की इक्वेशन भी देखो ऑलमोस्ट क्या है, सेम है।
ठीक है। <clears throat> सेम है ना आइडियल गैस इक्वेशन जैसी इक्वेशन है, इसलिए वॉन्ट हॉफ ने क्या बोला कि गैसेस और आपकी ऑस्मोसिस का नेचर ऑलमोस्ट क्या है, सेम है, ठीक है। आपके जो डाइल्यूट सॉल्यूशंस हैं वो बिल्कुल कैसा बिहेव करते हैं, जैसी गैसेस बिहेव करती हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पर आपका टॉपिक ये ख़त्म हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी को आगे प्रोसीड करेंगे, ठीक है। दो टॉपिक्स रह गए हैं अब आपके, उसके बाद आपका ये टॉपिक, आपका जो, जो ये चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगा।